नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में टेंस से रिलेटेड Practice Set लिया है। इस Practice Set में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। और पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और लास्ट में आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है question number one, Rakhi blank TV when her father called up her. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो आप लोग सबसे पहले आप ये चीज़ ध्यान रखिए, आपको जब कोई एक एक्शन हो रहा है और अचानक से कोई दूसरा एक्शन भी उसके साथ होता है, जब दो एक्शन एक साथ होते हैं तो आपको हमेशा ये चीज़ याद रखना है, एक जो आता है ये पास्ट कंटिन्यूस में आता है और दूसरा जो है पास्ट इंडेफिनिट में आता है। तो यहाँ पे जो है ये क्या दिया है कि राखी जब टीवी देख रही थी तभी उसके पिताजी ने बुलाया, मतलब जब वो टीवी देख रही थी तभी उसके पिताजी ने उसे बुलाया। तो मतलब दोनों एक्शन जो हैं एक साथ हो रहे हैं। तो आपको जब ये चीज़ याद रखना है, जब सेंटेंस में दो एक्शन एक साथ हो रहे हों तो आपको हमेशा एक टेंस जो है पास्ट इंडेफिनिट में यूज़ करना है और दूसरा पास्ट कॉन्टिन्यूस में। तो यहाँ पे जो है कौन सा टेंस दिया है, तो ये दिया है पास्ट इंडेफिनिट और दूसरा जो आएगा ये आएगा पास्ट कॉन्टिन्यूस। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि राखी टीवी देख रही थी तभी उसके पिताजी ने उसे बुलाया। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको बस ये चीज़ याद रखनी है, जब दो एक्शन एक साथ होते हैं तो आपको हमेशा एक टेंस जो है पास्ट कॉन्टिन्यूस में और दूसरा टेंस जो दूसरा जो सेंटेंस है उसको पास्ट इंडेफिनिट में बदलना है। अगला जो क्वेश्चन है question number two, he blank mister Sharma since he met him. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो आपको ये चीज़ याद रखना है, जब सेंटेंस में आपको सिंस देखने को मिल जाता है तो सिंस के तुरंत बाद वाला जो सेंटेंस है ये हमेशा आपको पास्ट इंडेफिनिट में देखने को मिलेगा। ये हमेशा आपको पास्ट इंडेफिनिट में देखने को मिलेगा।
जो सिंस के बाद तुरंत आएगा वो पास्ट इंडेफिनिट में आएगा और दूसरा सेंटेंस जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट में आएगा। दूसरा सेंटेंस जो है प्रेजेंट परफेक्ट में आएगा, प्रेजेंट परफेक्ट में आएगा। और जो बाद वाला सेंटेंस है सिंस के जो तुरंत बाद होगा ये होगा पास्ट इंडेफिनिट में। तो यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट दिया है, एकदम करेक्ट है। उससे पहले जो आएगा ये आएगा प्रेजेंट परफेक्ट। तो प्रेजेंट परफेक्ट की जो verb दी है ये केवल सी ऑप्शन में दी है, तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको सिंस वाला रूल याद रखना है, जब भी आपको सेंस, सेंटेंस में सिंस देखने को मिल जाए तो सिंस के तुरंत जो बाद वाला सेंटेंस है इसमें आपको क्या लगाना है, ये लगाना है पास्ट, पास्ट इंडेफिनिट यूज़ करना है। और उसके जस्ट पहले क्या यूज़ करना है, तो ये आपको प्रेजेंट परफेक्ट यूज़ करना है। तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है three into two blank six. तो यहाँ पे आप लोग सोच लीजिए ब्लैंक में क्या आएगा, रिजल्ट, रिजल्ट्स, इज रिजल्टिंग या रिजल्टेड। तो आप लोग सबसे पहले ये चीज़ याद रखिए, जो पूरे वर्ल्ड में या फिर पूरे विश्व में जो सच बात होती है उसके लिए आप हमेशा जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करेंगे। जो पूरे वर्ल्ड में सेम हो, जो मतलब सच्चाई हो, उसके लिए आप हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करेंगे। और प्रेजेंट इंडेफिनिट में भी कौन सी verb यूज़ करेंगे, ये हमेशा आप प्राथमिकता जो है, प्रेफरेंस जो है सिंगुलर verb को देंगे। जो पूरे वर्ल्ड में जो है सेम रहता है उसके लिए आप हमेशा सिंगुलर verb का यूज़ करेंगे, वो भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में। तो यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट की जो verb दी है ये दी है रिजल्ट्स, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। थ्री इंटू टू जो है रिजल्ट्स, यहाँ पे जो है सिक्स आएगा। जैसे आप थ्री इंटू टू करते हैं तो रिजल्ट जो है ये सिक्स आएगा। तो ये जो है सच बात है, जो ये पूरे वर्ल्ड में ये मानी जाएगी कि थ्री इंटू टू करेंगे तो रिजल्ट जो है सिक्स आएगा। तो ये जो है आपको ये सच्चाई है। तो यहाँ इसके लिए हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करेंगे और प्रेजेंट इंडेफिनिट में भी जो verb आएगी ये हमेशा आप प्राथमिकता जो है ये सिंगुलर verb को देंगे। तो यहाँ पे जो है सिंगुलर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number four, people blank when they are to repent. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है आपको सेंटेंस का अर्थ समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे पीपल ब्लैंक दिया है when they are to repent, मतलब कि लोग जब पछताते हैं, यहाँ पे लिखा है when they are to repent, लोग जब पछताते हैं तो माफ़ी मांगते हैं। तो पीपल अपोलोगाइज यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि मतलब कि जब लोग पछताते हैं, मतलब जब लोग पछताएंगे, मतलब दे आर टू रिपेंट, लोग जब पछताते हैं तो माफ़ी मांगते हैं, तो माफ़ी मांगते हैं तो जब पछताएंगे तो माफ़ी मांगेंगे। तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप सोचें कि ये फ्यूचर में है कि जब पछताएंगे तो माफ़ी मांगेंगे, ऐसा नहीं है। जब भी वो आप पछताएंगे, जैसे वो लोग जब पछताते हैं तभी माफ़ी मांगते हैं, तो मतलब जब पछताते हैं तभी माफ़ी मांगेंगे। तो ये जो है प्रेजेंट की बात हो रही है, तो यहाँ पे अपोलोगाइज यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड वीडियो को अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5 जो है, while Akash blank someone took away his mobile. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो मैंने आपको क्या बताया, जब सेंटेंस में दो एक्शन एक साथ होते हैं, जब दो एक्शन सेम टाइम होते हैं, तो आपको हमेशा एक टेंस जो यूज़ करना है ये पास्ट इंडेफिनिट में यूज़ करना है और दूसरा जो है आपको पास्ट कॉन्टिन्यूस में यूज़ करना है। तो यहाँ पे सेंटेंस में दिया है someone took away his mobile, तो यहाँ पे जो दिया है ये दिया है पास्ट इंडेफिनिट और दूसरा जो है आपको क्या बताया, दूसरा जो है आपको यूज़ करना है पास्ट कॉन्टिन्यूस। तो पास्ट कॉन्टिन्यूस किसमें दिया है, ये दिया है बी ऑप्शन में। तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा आकाश जब सो रहा था तो किसी ने उसका मोबाइल जो है चुरा लिया। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा जब वो आकाश सो रहा था तभी उसका किसी ने मोबाइल चुराया। तो दोनों एक्शन एक साथ हो रहे हैं, तो इसके लिए आपको एक टेंस यूज़ करना है पास्ट इंडेफिनिट में जो कि दिया था, और दूसरा जो है पास्ट कॉन्टिन्यूस में जो कि आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6 जो है, Pushpa blank to that college for the last 10 years. तो सबसे पहले इसमें देखिए फॉर दिया है, फॉर के बाद जो है टाइम दिया है। जब भी सेंटेंस में आपको टाइम दिया हो तो हमेशा आपको जो प्राथमिकता देनी है, हमेशा आपको ये देनी है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस या फिर पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। आपको हमेशा जो जिस ऑप्शन में बीन वाला दिया होगा उसको आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पे केवल एक ही ऑप्शन दिया है जो कि पास्ट, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का है। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा कि पुष्पा पिछले 10 साल से उस कॉलेज में जा रही थी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 7, I know that you blank up the idea of learning Sanskrit. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा कि I know that मतलब कि मैं जानता हूं कि आपने जो है यहाँ पे जो है गिव क्या आएगा, आप लोग पहले सोच लीजिए।
तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, ये यहाँ पे जो है प्रेजेंट की ही verb आनी चाहिए। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे लिखा है I know that, कि मैं जानता हूँ, तो यहाँ पे प्रेजेंट यूज़ हुआ है, मतलब मैं आप मैं जानता हूँ कि आपने संस्कृत सीखने का विचार जो है छोड़ दिया है। कि मैं जानता हूँ मतलब प्रेजेंट की बात हो रही है, और कि आपने संस्कृत सीखने का जो है विचार छोड़ दिया है। तो यहाँ पे have given यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, if it blank this afternoon we shall stay at home. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। ये सेंटेंस जो है कंडीशनल सेंटेंस है और कंडीशनल सेंटेंसेस पे मैं वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप चैनल पे जाके आप लोग conditional sentences by Rishabh sir आप सर्च करेंगे तो मेरी वीडियो आपको मिल जाएगी, या फिर इस वीडियो के जो है डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा उस वीडियो का लिंक, तो आप सभी लोग जो है इस वीडियो के बाद उसको जरूर देखिएगा। तो मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ, जब सेंटेंस के शुरुआत में, जब जैसे यहाँ पे शुरुआत में दिया है इफ, इफ के बाद जो भी सेंटेंस अगर दिया है, जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट अगर दिया है शुरुआत में, तो कॉमा के बाद जो भी आगे सेंटेंस होगा उसमें जो है फ्यूचर इंडेफिनिट आएगा, मतलब विल शैल आएगा, आगे जो भी आएगा ये विल शैल आएगा। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आप ये याद रखिए, आगे जो है विल शैल दिया है तो यहाँ पे हमेशा आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करना है। यहाँ पे अगर आपको विल या फिर शैल मिल जाता आपको, तो हमेशा आपको शुरुआत वाले सेंटेंस में जो इफ़ वाला सेंटेंस है उसमें हमेशा आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करना है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, ये ऑप्शन यहाँ पे इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, it is time for you blank to bed. तो इसमें आप लोग सोच लीजिएगा इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है it is time for you मतलब जो है आपके सोने का समय हो गया है। तो यहाँ पे जो है आपके सोने का समय हो गया है, तो मतलब कि जो जब उससे बात कह रहा है कोई कि आपके सोने का समय हो गया है, तब जब बात कह रहा है तो प्रेजेंट में कह रहा है, लेकिन जो सोने का समय है वो पास्ट का है। तो इस वजह से यहाँ पे verb की सेकंड फॉर्म आएगी। तो यहाँ पे जो है वेंट करेक्ट हो जाएगा कि आपके सोने का समय हो गया है, मतलब कि समय हो गया है, मतलब कि अब हो चुका है, उसके बाद आप सोएंगे तो फिर वो पास्ट का समय हो जाएगा। तो इस वजह से यहाँ पे वेंट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number ten, although the police blank every precaution the robber manage to escape. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा although the police had taken every precaution the robber manage to escape. तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि दोनों घटनाएं जो हैं पास्ट की हैं। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, हालांकि पुलिस ने हर संभव एहतियात बरती लेकिन लुटेरा भागने में सफल रहा, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे दोनों घटनाएं पास्ट की हैं, तो यहाँ पे जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन है यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा, जो है पास्ट परफेक्ट यहाँ पे यूज होगा। इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सेंटेंस का जो अर्थ है एकदम करेक्ट निकल रहा है कि हालांकि पुलिस ने हर संभव एहतियात बरती लेकिन लुटेरा जो है भागने में सफल रहा। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 11, I went to the bathroom blank my clothes and had a nice bath. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो है पास्ट इंडेफिनिट यूज हुआ है, तो यहाँ पे भी जो आएगा ये पास्ट इंडेफिनिट की verb आएगी। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये केवल सी ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। टुक ऑफ का मतलब जो हो जाएगा ये हो जाएगा उतारना। तो I went to the bathroom, मैं बाथरूम में गया और अपने कपड़े उतारे, took off my clothes and had a nice bath, मत और अच्छे से नहाया। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12 जो है, if you blank me I would have attended your party. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। ये जो है कंडीशनल सेंटेंस है, तो यहाँ पे जो है आगे जब भी आपको सेंटेंस में वुड हैव आपको देखने को मिल जाता है तो शुरुआत में जो भी आएगा ये आएगा क्या, पास्ट परफेक्ट आएगा हमेशा। तो यहाँ पे पास्ट परफेक्ट की जो verb दी है ये केवल बी ऑप्शन में दी है, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब भी शुरुआत में आपको पास्ट परफेक्ट देखने को मिलेगा तो आगे जो भी आएगा ये वुड हैव आएगा, तो ये चीज़ आपको याद रखना है, वुड हैव या कुड हैव ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर आपने मुझे आमंत्रित किया होता तो मैं आपकी पार्टी में शामिल होता, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13 जो है, the girls blank volleyball for 2 hours and they have not finished yet. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो सेंटेंस में जो है ये टाइम दिया है, तो जब भी आपको सेंटेंस में टाइम दिया होता है तो आपको हमेशा जिसमें बीन वाला ऑप्शन होगा वो आपको चूज करना है। तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएंगे क्योंकि इसमें बीन नहीं दिया है। तो यहाँ पे केवल एक ही ऑप्शन में दिया है बीन वाला ऑप्शन, तो यहाँ पे हैव बीन प्लेइंग यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। लड़कियां 2 घंटे से वॉलीबॉल खेल रही हैं और उन्होंने अभी तक समाप्त नहीं किया है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14 जो है, The leaves of the tree blank green in spite of no rain this year. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है the leaves of the tree मतलब जो पेड़ की पत्तियां हैं, तो पेड़ की पत्तियों की बात हो रही है, तो पेड़ की पत्तियां, तो पत्तियां यहाँ पे जो है ये प्लूरल है, तो इस वजह से यहाँ पे जो है यहाँ पे आर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस साल बारिश नहीं होने के बावजूद पेड़ के जो पत्ते हैं ये हरे हैं, तो यहाँ पे प्रेजेंट की बात हो रही है, तो इस वजह से यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पेड़ की पत्तियों की बात हो रही है, तो पत्तियां जो हैं अपने आप में प्लूरल हैं, इस वजह से यहाँ पे आर आया है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 जो है, if the players had played well they blank the match. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो मैंने आपको बता चुका हूं ये सेंटेंस जो है कंडीशनल सेंटेंस है, और कंडीशनल सेंटेंसेस पे मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद आप उसको जरूर देखिएगा। उस वीडियो का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, या फिर आप conditional sentences by Rishabh sir search कर लेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको मैंने क्या बताया, जब शुरुआत वाले सेंटेंस में इफ़ वाले सेंटेंस में जब आपको पास्ट परफेक्ट देखने को मिल जाता है तो आगे हमेशा आपको वुड हैव वाला या फिर कुड हैव वाला चूज करना है। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, अगर खिलाड़ी अच्छा खेलते तो मैच जीत जाते, तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है ये बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, 2 इयर्स एगो। तो यहाँ पे आपको मैंने क्या बताया, जब भी सेंटेंस में एगो या फिर बिफोर आपको देखने को मिल जाता है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, 2 years ago we blank a Monday in Mount Abu. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब भी सेंटेंस में आपको एगो बिफोर देखने को मिल जाता है तो हमेशा आपको पास्ट इंडेफिनिट यूज़ करना है। तो पास्ट इंडेफिनिट केवल सी ऑप्शन में यहाँ पे verb दी है। जो स्पेंड लिखा है, स्पेंड का सेकंड फॉर्म जो है स्पेंट होता है, तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। 2 साल पहले हमने माउंट आबू में एक सोमवार बिताया था, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है एगो दिया है, तो इस वजह से सेंटेंस में हमेशा आपको पास्ट इंडेफिनिट यूज़ करना है। तो यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट की जो सेकंड फॉर्म यूज़ होती है, तो इस वजह से स्पेंड की सेकंड फॉर्म जो है स्पेंट होती है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17 जो है, I have been knocking at the door for 10 minutes but nobody blank it yet. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे सेंटेंस में जो है, मैं 10 मिनट से दरवाज़ा खटखटा रहा हूँ लेकिन अभी तक किसी ने नहीं मतलब कि दरवाज़ा नहीं खोला है। तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हैज़ ओपनड, यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
I have been knocking at the door, मैं 10 मिनट से दरवाज़ा खटखटा रहा हूँ, 10 मिनट्स, बट अब लेकिन अभी तक किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। तो यहाँ पे जो है हैज़ ओपनड यहाँ पे सेंटेंस के अकॉर्डिंग करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो है क्योंकि प्रेजेंट की बात हो रही है कि मैं 10 मिनट से दरवाज़ा खटखटा रहा हूँ लेकिन अभी तक किसी ने नहीं खोला, तो यहाँ पे प्रेजेंट की बात हो रही है, तो यहाँ पे हैज़ ओपनड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 18 है, we blank for half an hour when the other team arrived. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिएगा। तो यहाँ पे जो है हैव बीन वेटिंग यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सेंटेंस में जो है टाइम दिया है फॉर हाफ एन आवर, तो यहाँ पे टाइम दिया है, इस वजह से यहाँ पे हैव बीन वेटिंग यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, would that I blank the king. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। ये क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम में बन चुका है, मतलब यही कॉन्सेप्ट पे ये क्वेश्चन तो नहीं बना लेकिन इसी कॉन्सेप्ट पे का, काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। एग्जामिनर जो है आपको ऐसे ही क्वेश्चन देता है कि आप सभी को पता होगा आई के साथ जो है आप वॉज यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे आप इसको सही कर देंगे, लेकिन ये गलत हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे मैं आपको रूल बता देता हूँ कि would that I blank the king. आप लोग हमेशा ये चीज़ याद रखिए, जब कोई कोरी कल्पना करता है, जैसे मैं पक्षी होता या फिर मैं राजा होता, तो यहाँ पे सेंटेंस में जो बात कही गई है काश मैं राजा होता, मतलब वो एक कोरी कल्पना कर रहा है कि काश मैं राजा होता। तो जब कोरी कल्पना की जाती है तो हमेशा आई के साथ वर आता है। जब कोरी कल्पना की जाती है तो हमेशा आई के साथ वर आता है, ना कि वॉज। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। एग्जामिनर यहीं से क्वेश्चन आपको बनाता है और आप सभी लोग जो है उसको गलत कर देते हैं, तो ये आपको याद रखना है। जब सेंटेंस में कोरी कल्पना की जाती है तो हमेशा आपको आई के साथ वर यूज़ करना है। अगला जो क्वेश्चन है question number 20, take your raincoat it blank like this when you return. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। टेक योर रेनकोट, तो यहाँ पे जो है अपना रेनकोट ले लो, आपकी जो है लौट लौटने पर बारिश हो सकती है। तो जब पॉसिबिलिटी हो कि बारिश हो सकती है, कोई काम हो सकता है, तो हमेशा आप मे मे यूज़ करेंगे। आप हमेशा जो verb यूज़ करेंगे ये मे यूज़ करेंगे जब पॉसिबिलिटी हो कि ऐसा काम हो सकता है कि आपके लौटने पर बारिश हो सकती है। तो यहाँ पे मे रेन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जब पॉसिबिलिटी होती है कि ऐसा काम हो सकता है तो हमेशा आप मे यूज़ करेंगे। और कोई काम होगा ही होगा, जब कोई काम जैसे बारिश होगी ही होगी तो यहाँ पे आप मस्ट यूज़ करेंगे।
जब यहाँ पे पॉसिबिलिटी हो कि हो सकता है और नहीं भी हो सकता है तो मे यूज़ करेंगे, जब होगा ही तो मस्ट यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा अपना रेनकोट ले लो, आपके लौटने पर बारिश हो सकती है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question twenty one, in 1939 nine days after world war second blank the Itermans pledged their loyalty at a main meeting. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे वर्ल्ड वॉर सेकंड की बात हो रही है, तो वर्ल्ड वॉर सेकंड के लिए यहाँ पे आप हमेशा आप पास्ट परफेक्ट यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जो है यहाँ पे करेक्ट जो हो जाएगा ये बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, हैड बिगन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो है वर्ल्ड वॉर सेकंड की बात हो रही है वो भी नाइन डेज आफ्टर, मतलब कि नाइन दिन बाद, मतलब नौ दिन बाद। तो यहाँ पे जो है इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा कि उन्नीस सौ उनतालीस में दूसरे विश्व युद्ध के नौ दिन बाद जो इटरमन्स ने एक आदमी की बैठक में अपनी वफादारी का वादा किया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा हैड बिगन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty two, Bobby played volleyball when he blank ten. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो बॉबी प्लेड वॉलीबॉल, तो बॉबी जो है ये वॉलीबॉल खेलता था व्हेन, कब, तो ये खेलता था कब, जब वह दस साल का था। तो यहाँ पे वॉज यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा क्योंकि पास्ट की बात हो रही है तो इस वजह से वॉज यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बॉबी जब वॉलीबॉल खेलता था जब वह दस साल का था, तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है I blank here for ten minutes. तो यहाँ पे जो है राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए। यहाँ पे जो है टाइम दिया है तो आप सोच रहे होंगे कि बीन वाला ऑप्शन नहीं दिया है, तो आप लोग ये नोटिस हमेशा करिए कि जब सेंटेंस में आपको टाइम दिया हो और बीन वाला ऑप्शन कोई नहीं दिया हो तो यहाँ हमेशा आप जो है परफेक्ट यूज़ करेंगे। क्योंकि अब मैं बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ क्या, हैव कम, तो यहाँ पे हैव कम यहाँ पे यूज़ करता हूँ मैं, तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया है। तो यहाँ पे I have come here for ten minutes, तो मैं यहाँ दस मिनट के लिए आया हूँ, तो मतलब वह दस मिनट के लिए आया है, तो मतलब वो आ चुका है, तो आ चुका है, तो ये सेंटेंस जो हो गया है ये प्रेजेंट, प्रेजेंट परफेक्ट में हो जाएगा। मतलब कि वह यहाँ, मतलब मैं यहाँ दस मिनट के लिए आया हूँ, मतलब कि अगले दस मिनट तक मैं यहाँ रहूँगा, तो मतलब मैं आ चुका हूँ। तो चुका है, चुके हैं किस में आता है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट में आता है। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question twenty four, you had better blank at once. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब भी सेंटेंस में आपको हैड बेटर आपको देखने को मिल जाता है तो इसके बाद जो भी verb आएगी ये विदाउट टू आएगी, मतलब इन्फिनेटिव आएगी। तो इन्फिनेटिव होती है विदाउट टू, तो यहाँ पे बिना टू वाली verb जो है केवल ए ऑप्शन में दिया है। तो यहाँ पे आपको जब भी सेंटेंस में हैड बेटर आपको देखने को मिल जाए तो इसके बाद जो भी verb आएगी ये verb की फर्स्ट फॉर्म आएगी ओनली। तो यहाँ पे जो है स्टार्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, इसमें टू कभी नहीं आएगा, ये चीज़ आप हमेशा याद रखें। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब जो हो जाएगा कि आपने एक बार में ही बेहतर शुरुआत की थी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25 जो है, फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड वीडियो को शेयर जरूर किया करें। वीडियो को आप लोग शेयर करते हैं या फिर लाइक करते हैं तो उससे मुझे न्यू वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है, तो आप लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25 जो है, Maria blank an appointment to see the doctor, it is at ten A M tomorrow. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो मारिया हैज मेड, तो Maria has made an appointment to see the doctor, it is it is at ten A M tomorrow. तो यहाँ पे जो है कल सुबह 10 बजे मारिया ने डॉक्टर को दिखाने के लिए अपॉइंटमेंट लिया है। तो यहाँ पे जो है अपॉइंटमेंट लिया आज है, लेकिन दिखाएगी जो है कल सुबह, मतलब कि आने वाला जो कल होगा। तो यहाँ पे हैज़ मेड, तो उसने जो है अपॉइंटमेंट लिया, तो लिया, तो यहाँ पे जो है हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 जो है, Dutch people blank high walls around Holland coast. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है डच लोगों ने जो है हॉलैंड के तट के चारों ओर जो है ऊंची दीवारें बनाई। तो यहाँ पे जो है ये हमेशा, इसमें हमेशा आप पास्ट इंडेफिनिट यूज़ करेंगे। जब जैसे लोगों ने बनाई मतलब कि वो बना चुके हैं, तो यहाँ पे जो है करेक्ट जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, ये मेड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे Dutch people made high walls around Holland coast, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27 जो है, the boys blank television every night unless they have homework. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे सेंटेंस में जो है एवरी नाइट की बात की गई है, मतलब डेली की बात की गई है। जब हैबिचुअल आदत होती है, जैसे आदत है या फिर हैबिचुअल जब बात होती है हैबिचुअल की, तो जैसे एवरी नाइट की बात हुई है मतलब हर एक रात की बात हुई है, तो हमेशा आप प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जो है द बॉयज़ यहाँ पे प्लूरल है, तो इस वजह से verb की फर्स्ट फॉर्म केवल आएगी। तो यहाँ पे वॉच यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पे जो है लड़के हर रात टीवी देखते हैं जब तक कि उनके पास होमवर्क ना हो। तो यहाँ पे जो है ये ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 28, she was also deaf and she blank to speak. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे शी वॉज ऑल्सो डेफ मतलब कि वह बहरी भी थी और यहाँ पे जो है टू स्पीक मतलब वह बोल भी नहीं सकती थी। तो यहाँ पे जो है राइट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा ये कुडंट लर्न यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। ऐसे सेंटेंस में हमेशा आप कुडंट का यूज़ करेंगे या फिर कुड का यूज़ करेंगे। तो शी वॉज ऑल्सो डेफ मतलब वह बहरी भी थी और बोल भी नहीं सकती थी। तो यहाँ पे कुडंट अप्रोप्रिएट होगा। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 जो है she blank every in the garden and then she ran into the house. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है एवरी इन द गार्डन, तो यहाँ पे शी, तो यहाँ पे शी टच्ड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। She touched every in the garden and she ran into the house. तो यहाँ पे जो है यहाँ पे सेंटेंस जो है ये दोनों एंड से जुड़े हैं, एंड देन से जुड़े हैं। तो पीछे जो है पास्ट यूज हुआ है, पास्ट इंडेफिनिट यूज हुआ है, तो शुरुआत में भी पास्ट की बात हो रही है तो पास्ट इंडेफिनिट यूज होगा। तो यहाँ पे टच्ड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 30, I am a merchant I blank rice and wheat. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है आई एम अ मर्चेंट, मैं एक व्यापारी हूँ, I blank rice and wheat. तो यहाँ पे जो है मैं चावल और गेहूँ बेचता हूँ। तो यहाँ पे बेचता हूँ, तो यहाँ पे जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज होगा। तो यहाँ पे जो है सेल यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, I sell rice and wheat. तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। He blank no one the city and didn't know where to go. तो इसमें आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।